नमस्कार खबरों में आप सभी का स्वागत है मैं शिवानी कौशल आपके साथ तो चलिए रूप करते हैं खबरों की और फरिदबाद में यमुना के पास गाव नचोली के शिव मंदिर में पिछले कुछ दिनों से विचित्र घटनाय घट रहें मंदिर परिसर में एक साप का आना जाना लगातार लगा हुआ है और लोग इसे भगवान शिव और धार्मिक मानिताओं से जोड रहे हैं साप कभी शि लोगों में एक डर पनब जाता है जो बड़े बुड़े उनके भी बहुत पुरान आया की पल का पेड़ता है तो हम तो बच्पन से देखते आ रहे हैं और जो भी इन्होंने भाई ने बता है वह सारा कुछ सचाई है क्या क्या होता है है मलफ साहां पाता है क्या एक्टिव सब्सक्राइब करने के लिए कितने बचे आता है कितने बचे जाता है आट दस बजे के बाद निकलता और साम को चार वजे से फर्दबाद में कानून विवस्ता किस तरह से चर्मरा गई है इसकी पोल उस समय खुली जब केंदुरी राज्य मंद्री किष्टिपाल गुजर के निवास का कार्यलिय से मात्रू सो मीचर के दूरी पर बदमाश व्यपारी से लूट पाट कर उसकी स्कूटी चीन कर व्यप भी रूप से घायल कर फरार हो गई चहल पेल वाले पोश एरिया में हुई इस घटना से आसपास के लोगों सहीत व्यपारियों में रोश्व्याप्त है वहीं इस मामले में पुलिस का कहना है कि क्राइम ब्रांच की टी में गठित कर आरोपियों को जल्द गिरफतार किया ज कि सुवाज जिंदल जी हैं जिनके 2839 के रोड पार जो हैं उनकी अपनी इलेक्टिशन की शोरूम है जहां से ओर नाइट में चले दे नौ बज़े के आसपास और नौ बज़के पांच मिंट पर उनके साथ यहां बारदात गटना गटी है जो उनकी शुकूती और कुछ बत तो वहीं फर्दबाद के चुनाव निर्वाचन आयोग ने अपने ऊपर उठने वाले सवालों का जवाब देने के लिए नई वीवी पेट मशीन शुरू की है जिसकी प्रदशनी इन दिनों फर्दबाद के नगर निगम सभागार में लगी हुई है इस मशीन से अब मदात संतुष्ट नजर आ रहे हैं और आयोग की सरहना कर रही है इसकी जानकारी देते हुए चुनाव निर्वाचन आयोग की तरफ से प्रदशनी दिखाने आयोग निवास ने बताया कि इस मशीन के आजाने से मदाताओं के सबी सवालों के जवाब मिल गए हैं और इस मशीन के ह होने से एक मदाता सिर्फ एक ही बार वोट डाल सकता है और फर्जी वोट डालने का सिलसिला खतम हो जाएगा पार्टी या बड़ी पार्टीय पार्टीय वो अरोब लगाती है लेकिन यह जो मसीन आई है इसमें किसी का कोई पंगा नहीं होगा बहुत बढ़ी है मसीन कितना विश्वास जग रहा है आगे अब आने वाले समय में चुनाव आने वाले हैं हरियाना में तो क्या लगता है अब यह मसीन सखसर पूल रहे गी हमारी मसीन तो अच्छी पहले है इसकी ट्रेइनिंग दिजा रही है तो आपने भी देखा सीखा पूला है मैंने सीखा देखा इसकों चलाया है बड़ी अच्छी मसीन है तो वही फर्दबाद में एक बार सफाई करमचारी सरकार के विरोध में उतर आये और आज पूरे परदेश में तमाम जिला मुख्यालियों पर सफाई करमचारी ने जाडू उल्टे उठा कर सडकों पर विरोध परदशन किया जिला सफाई करमचारी ने बलबीर गुहेर ने बताया कि बीते साल मई में 16 दिन चली लंबी हर्ताल के बाद शहरी निकास मंतरी कविता जैन की अध्यक्षता में तीन मंतरियों ने यूनिय नेताओं के साथ सभी मांगों पर सहमती जताते हुए इन्हें शीख लागू करने की बात कही थी लेकिन 6 महीने बीच जाने के बाद भी मांगी गई मांगे अभी तक लागू नहीं की है करमचारियों ने कहा कि हम सरकार को चितावनी देते हैं कि वह समय रहते गरीब सफाई करमचारियों की मानी कई मांगों को लागू करें और करमचारियों का शोशन करना बंद करें आज हमारा परदेशन पूरे अरियाना परदेश में हमारे परदेशन है क्योंकि जो सहरी इस्ताने निकाय मंत्री है आदर्णे कवीता जैन जी हमारा हमने मई के मईने में 16 दिन लगातार हर्ताल करी थी लोकल वाड़ी मैक्मे के सपाई करमचारियों पूरे 32,000 करमचारियों अर्ताल करी हमने 16 दिन परदेश की लोकल वाड़ी मंत्री कवीता जैन की अध्योंस योनलेरह इसाद में बैठक की और बैठक में सारी मांगों पर सहमती जताई उसमें ठेकेदारी पर्था सपाई मेंक में से पूरी तरीके समाथ करने की बाद पर सहमती बनी कच्छे करमचारियों को पक्ता करने पर सहमती बनी समान काम समान वेतन लागू करने पर हमारी सहमती बनी लेकिन आज 6 महीने बीद जाने के बाद जूद भी हर्याना परदेश की लोकल बाड़ी मंतरी कभीता जेंड ने हमारी मांगों को लागू नहीं किया इसलिए आज पूरे हर्याना परदेश की अंदर सरकार के विरोध में है और खासकर हमने भी अपना ये मोखा चुना है चुनावाने को है ऐसे में जहां विपक्ष ने घोशनाओं का अंबार लगा दिया है तो वहीं सत्ता रूण भारते जन्ता पार्टी ने भी योजनाओं का पिटारा खोल दिया है इसी कड़ी में भाजपा ने घर घर तक गैस कनेक्शन पहुंचाने के लिए एक योजना शुरू की है जिसको लेकर बलब गर्ग स्वास्तिक गैस कार्याले पर एक प्रेसवारता का आयोजन किया गया और प्रेसवारता के दुरान योजना के बारे में जानकारी देते हुए भारत पेट्रोलियम के लपीजी जिला विके प्रबंदग हिमांशू स्वान ने बताया कि उजवला योजना के तहट फरिदबाद में विबिन गैस कंपनियों ने लगभग 14,000 परिवारों को मुफ् जिसमें अभी तक उजवला योजना का क्या रहा है अपने फरिदाबाद डिस्टिक में उसके वारे में बताया गया है जैसे कि फरिदाबाद डिस्टिक में हमने उजवला योजना में लगभग 14,000 कनेक्शनों विश्यू करें हैं जिसमें की सड़े 9,000 के करीब भारत परिदाबाद डिस्टिक में लगाया जा रहे हैं जिन लोगो के घरोंट डिस्टिक में लगाया जा रहे हैं जिन लोगों के घरोंगे विश्यू जोजना में आके अपना राशन कार्ड 18 साल से उपर जो उनके लेश्यू करें उनका राशन कार्ड दो चीज़ें नहीं वारे हैं प्लस उनको एक अपना डिक्लारिशन देना होता है कि वह घरीप परिवार से ब्लोग करते हैं जो की दबाद रेल्वे स्टेशन पर देखने को मिला है सूचना के मताबिक लगू शंका करने के लिए मालगारी के नीचे बैठे युवक के उपर से 55 डिबो की मालगारी गुजर गई लेकिन युवक ने सूच बूच से उसने अपनी जान बचाई यह नजारा पत्नी और उसके बच्चों के सामने हुआ दिल देहला देने वाला यह है इसी बीच रेल्वे स्टेशन पर चीक पुकार मच गई और लोगों का जमघट लग गया दलसल रात पॉने 9 बज़े घटना है यूपी संपरकरांती एक्सप्रेस प्रेटफार नंबर 3 से जा रही थी और उसके पीछे ठीक बगल वाली जो लूप लाइन है यह दूसरी लूप लाइन उसको बोलते हैं उसको बेटा हुआ था उसको टॉयलेट आई और वो टॉयले तो वहीं बलबगड से देश्वयापी हरताल को सफल बनाने के लिए CITUC2 परिदाबाद के करमचारियों ने बलबगड में रेस्ट हाउस के सामने गेट मीटिंग कर प्रेसवारता को संबोधित किया इस मोके पर करमचारियों ने कहा कि कच्चे करमचारियों को स्थाई किया आदी भी शुरू किये गए ताकि मजदूर अपना जीवन यापंदंग से कर सके उन्होंने कहा कि करमचारी आज मेंगाई के जमाने में काफी दिक्कतों से गुजर रहे हैं इसमें देश भर के कच्चे करमचारी बढ़ चड़ कर हिस्सा लेंगे विशे जी एक तो हमारी सरकार के खिलाब की कि हमारा जो मिड़े मील है वो सबसे कमजोर वर्क है और सबसे ज़्यादा शोशन है इनका जब हमारी ये मांग है सरकार से जब आप देश का भविश्य जो बच्चे हैं उनको आप मानते हो तो इनको रोजगार देना बहुत जर ही है पर्मानेंट बच्चे रहेंगे स्कूलों में आप स्कूल देश का भविश्य सुधार ना चाहते हो और उन बच्चों का ये काम करती है इनका ही शोशन करोगे तो आने वाले टैम में कैसे हमारे देश का सुधार होगा गुरुग्राम में कॉंग्रेस कारेकरताओं ने सेक्टर बारा स्थित साड़े तीन एकर कॉमर्शियल जमीन में हुए बारा सो करोड रुपए के घोटाले के खिलाफ जम कर प्रदर्शन किया गुरुग्राम के कॉंग्रेस कार्यालिया से शुरू हुआ विरोध जिसका मुआवजा भी किसान ले चुके थे लेकिन बाद में हर्याना भाजपा के वरिष नेताओं के दबाब में इस जमीन का मुआवजा किसानों को वापिस लोटा दिया गया और उनी किसानों से यह जमीन सस्ते दामों पर आमरा बिल्डर को बिकवा दी गई जो की यहां फ लेकिन इस विजिए बेस constraint को दर्कनार करके और सब्सक्राइब को दर्कनार करके और चुर्प टीया वर चृमितंरा को जमीन से विब्त ओतार नोटा दी डिसके किमत आज बाद कर दोड़े हैं यह यहां जिसके लिए आज गुरुग्राम के लगु सचिवालिया में एक प्रोग्राम का आयोजन किया गया गुरुग्राम उपायुक्त ने 16,000 लोगों को आयोश्मान भारत का कार्ड दिया जिसके तहट लोगों को 5,000,000 तक का मुफ्तिलाज किसी भी अस्पताल में दिया जाएगा पिर चाहे वैं सरकारी अस्पताल हो या प्राइबेट वहें गुरुग्राम सीएमो की माने तो इस योजना में गुरुग्राम के 85,000 लोगों को लाब दिया जाएगा जिसमें से 20,000 लोगों को कार्ड दिये जा चुकी है आयश्मान भारत योजना में सरकार ने कई प्राइ जनारों के योजना है उसके अंतरकर जो पत्र मिले थे जो हमारे पास हैड़कोर्टर से है थे वो सभी बेनेफिसरी को बुला कर यहां पर डिस्टिब्यूट किये गए हैं और उनको इस योजना की क्या लाब रहेंगे क्या फाइदा मिलेगा किन हस्पताल में वो जा सकते ह हैं ठीक है उन्होंने अपना डिजिस्टेशन कैसे कराना है और कैसे उनको इस तरह का लाब मिलेगा इसके बारे में विस्तार से इनको बताया गयागा कितने कार बाट दिये सब्सक्राइब आज हमने कम करीब यहीं के पांसों के करीब जो कार्ट हैं वो डिस्टिब्यूट करेगी एक बहुत बड़ी यूजना है जिसमें काफी करोडों परिवार पूरे देश में इसमें शामिल हैं इसमें चिन्नित हस्पताल हैं उनमें इस तरह की सेवा को एक गोल्डन कार्ड जो स्वास्विभाग के द्वारा जारी किया जाएगा वो दिखा कर इनकी सेवाओं का लाग लिया जा सकता है और पांच लाग तक का कर्चा एक परिवार का एक साल का सरकार वहन करें अब तक कितने कार्ड जो हैं बढ़ चुके हैं गुरुग्राओं में लगबग 16,000 कार्ड वितृत किया जा चुके हैं लगबग 85,000 इसके बेनिफीशरी गुरुग्राम में चनित हैं उन तक पहुँचने के लिए आज एक कारेकरम किया गया जिसमें पत्र के मार्धियम से जो जो बेनिफीशरीज हैं उनके घर पर एक पत्र भेजा गया है ताकि इस स्कीम के बारे में उनने जानकारी मिले और एक सूची भी साथ भीजी जा रही है हस्पतालों की ज सोला हस्पताल ऐसे हैं जो इस पर ऑन बोर्ड हैं इसके अलावा पंच सरकारी हस्पताल भी इस स्कीम के साथ जुड़े हुए पलवल में कॉंग्रेस की प्रदेश प्रवक्ता विकास चौधरी ने कहा कि अगर भाचपा इस ही माइनर में फरिदाबाद के साथ साथ पलवल जीलों के विकास की सोच रखे तो भाचपा फरिदाबाद बल्लबगर्ड में कांग्रेस सरकार की देन मेट्रो परियोजना का सीटी पलवल में बजाने का कार्या करते उन्होंने का कि भजपाईयों ने हाल ही में फड़दबाद से गुर्गाव मेट्रो परियोजना लाने का जुमला फैका है जबकि फड़दबाद और पलवल की का विकास एक तूसरे से जुड़ा हुआ है ऐसे में पलवल की बजाए ग 2019 में कांग्रेस सरकार बनते ही पलवल तक मेट्रो लाई जाएगी ऐसा है कि भाजपास सरकार जब से बढ़ी है यह पबलिक को गुमरा करने के लिए जूड़ जुमलों का इस्तिमाल करते आई है वो हमें इस रैली में देखने को मिला जब शंकनाद रैली हुई थी शुरू इसके लिए परचार के लिए निकले थे हमारे उद्योग मंतरी भी प्रगुरल जी तो पलवली भी गए सोहना भी गए आपको आप फिरोजपुर जिरकार तक गए इनों लोगों से कहा कि आप लोग रैली में आईए ये रैली साड़े चार साल के हमारे विकास कारों पर महर लगाएगी और आप लोगों को बड़ी-बड़ी सोगाते देगी लेकित देखने क्या मिला कुछ भी नहीं हुआ क्या कि इस रैली में जहां से हमारे उद्योग मंतरी जी आते हैं विधानसभा शेतर फर्दाबाद से वहां कि लोगों के लिए मातर पचास कोड़ रुपी गोशना है सीमसाद में करी जो की मानिये कि आप उन्ट के मुमें जीरे के पराबर हैं तो आप लगा सकते जिस विधानसभा से वात है जब उन्हीं को कुछ नहीं मिला तो और परनल को क्या मिलता मैं आपको बताना चाहूंगा आज सिर्फ 14 में 2016 दो साल पहले भी हमारे यही उन्हीं हमारे मुखे मंते थे इन्होंने डिश्यल डेली करी और नने कहा कि अफ़ धानसभा क्out विधास करें गैए इन्होंने कहा कि हम फ़र्दाबाद में पचास बैड का स्पताल देंगे, हम फ़र्दाबाद के 26 स्कुलों को अफग्रेड करेंगे, यहां पर हम बसन डा तिलाल गुलचिन में बस इतना ही नमस्कार